जैसा कि आप सभी भागवत प्रेमियों को पता है कि लंकापती रावन भगवान शिव का परम भक्त था भोलेनात की कृपा से ही वो इतना शप्तिशाली बना था बलवान होने के साथ साथ वो महान पंदित और ज्यानी भी था उसने शिव टांडव स्त्रोत की रचना कुछ पलो में ही कर दी थी रावन भोलेनात को कैलाश से लंका ले जाना चाहता था रावन को अपनी शिव भक्ति पर बहुत ज्यादा हंकार था वो चाहता था कि उसके आराध्य शिव उसके साथ ही लंका में रहे उसने इसके लिए घोर तपस्या की एक-एक करके अपने दस बार शीश काट कर फोलेनात के चर्नों में चढ़ाए आखिर में शिव जी ने उन्हें दर्शन दिये और उससे प्रसन्न होकर वर्दान मांगने को कहने लगे रावन ने शिव शंकर से विनती की प्रभू आप शिवलिंग के रूप में मेरी लंका में विराजमान रहे फोलेनात अपने इस परम भक्त की इच्छा को टाल नहीं पाए और एक शिवलिंग को प्रकट कर दिये रावन ने शिवलिंग को उठाया और लंका की तरफ जाने लगे अभी देवी देवता भैभित हो गए वे सभी जानते थे कि यदि शिव लंका में रहने लगे तो रावन अजय हो जाएगा कोई भी लंका को जीत नहीं पाएगा जिस नगरी में शिव रूप में शिवलिंग स्थापित हो वो नगरी कैसे परास्थ हो सकती है तब देवताओ को श्री गनेश जी का ध्यान आया जो छोटे से बालक पर परम बुधिमानी थे देवताओ को विश्वास था कि गनेश जी रावन के मार्ग में विग्ण डाल सकते है और उसके इरादों पर पानी फेर सकते है देवताओं ने सारी बात गनेश जी को बता दी बुधि के देवता गनेश जी ने निकाला हल बुधि के देवता ने अपना रूप एक क्वाले का किया और रावन के मार्ग में खड़े हो गए उन्होंने अपनी माया से रावन को लगुशंका लगा दी रावन से अब रुका नहीं जाना था उसने सोचा क्यों ना इस गवाले के हाथों में इस शिवलिंग को रख कर लगुशंका से निवरत्त हो आए गनेश जी तो चाते ही थे कि ये शिवलिंग कैसे न कैसे लंका तक नहीं पहुचे रावन के जाते ही गनेश जी ने उस शिवलिंग को जमीन पर रख दिया जब रावन फिर से आया तो उसने देखा कि गवाला तो गायब है और शिवलिंग धर्ती पर रखा हुआ है रावन अत्यंत क्रोधित हुआ और पूरी शक्ती से उस शिवलिंग को उठाने लगा पर वो उसे उठा नहीं सका इस तरह शिव की क्रिपारूपी शिवलिंग लंका जाने से बच गया रावन ने क्रोध में दबा दिया शिवलिंग रावन पूर जोर बल लगा कर भी शिवलिंग को उठा नहीं पाया तो उसने अपने अंगूठे के जोर से शिवलिंग को दबा दिया जिससे वो शिवलिंग आधा जमीन में थस गया और उसके उपर का आकार भी बदल गया अंगुठे के दवाब से उस पर एक गाई के कर्ण का निशान बन गया आज भी दिखाई देता है यह शिवलिंग यह शिवलिंग आज भी आप देख सकते है इसका नाम गवाला गूकरनात शिवलिंग है यह शिवलिंग लखिमपूर खिरी के पास ही है लखिमपूर खिरी उत्तर प्रदेश में एक जिला है यह नेपाल से जुरा हुआ है तो दर्शको यह थी हमारी पोरानी कहानी जिसमें आपने जाना की बुद्धी के देवता श्री गनेश ने कैसे अपनी बुद्धी से रावन को ठग लिया और कैलाश को लंका जाने से रोक लिया आशा करती हूँ आपको यह कहानी सुनके अच्छी लगी और हमें यह बताना मत भूलना आप में से कितने लोगों को गनेश ची और रावन की यह कहानी पता थी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना इस वीडियो में यहां तक बने रहने के लिए आप सब का धन्यवाद जय श्री गनेश